आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी Glows पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। कल आठ बजे मोदी जी आए, मैं तो बहुत डर गया था इस बार पता नहीं क्या अनाउंस करेंगे, लेकिन दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी हमारे लिए, 20 लाख करोड़ का stimulus package सरकार ले आई है। इसको बहुत पहले ही ले आना चाहिए था, हम लेट हो गए हैं, 50 दिन लेट है, बट कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए। ठीक है, बहुत सारे लोग, बहुत सारे यहाँ पे इकोनॉमिस्ट जो है वो ये बोल रहे हैं कि Economic stimulus जो है वो किसी चीज का सोल्यूशन नहीं होता, उनकी बात सही भी है, ठीक है, लेकिन अभी हमारे पास और कोई चारा है ही नहीं। बहुत सारे एक्सपर्ट्स कह रहे थे, रघुराम राजन हो गए, उर्जित पटेल हो गए, अभिजीत बनर्जी हो गए, जिनको इस बार नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स मिला था, ठीक है, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि stimulus package लेके आओ, देर मत करो, सरकार देर करती जा रही है। आपको बता दूं दोस्तों, हर दिन, हर दिन लॉकडाउन में हमको पचास हजार से एक लाख करोड़ के बीच में लॉस होता है। यह हर दिन का लॉस है, समझ रहे हैं। तो वैसे भी पंद्रह से बीस लाख करोड़ तो हमारे वैसे ही चले गए हैं, ठीक है, बीस से पच्चीस लाख करोड़ तो हमारे वैसे ही चले गए हैं, तो जीडीपी को बहुत बड़ा घाटा हो रहा है, देश को बहुत बड़ा बड़ा घाटा हो रहा है, चौबीस परसेंट तक अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया। अब उसके लिए आपको पैसा फूंकना पड़ेगा। जब तक आप पैसा नहीं उसमें इकोनॉमी में डालेंगे, क्योंकि इकोनॉमी क्या है, इकोनॉमी तो चलती रहती है, पहिया है, जब तक चल रहा है चल रहा है, जिस दिन रुका उस दिन भत्ता बैठ जाता है, ठीक है। तो उसके लिए सरकार और बैंक को, जो सेंट्रल बैंक होता है, पॉलिसीज बनानी पड़ती है, और जब वो पहिया बहुत स्लो चलता है तो हमको उसको तेज करना पड़ता है, और तेज करने के लिए आपको पैसे डालने ही पड़ते हैं। हेलीकॉप्टर मनी हो गया, क्वांटिटेटिव ईजिंग हो गया, ठीक है, एक तरीके से पैसा डालो इकोनॉमी में, ताकि डिमांड एंड सप्लाई, ये डिमांड एंड सप्लाई, ये जो चेन है, ये सप्लाई चेन जो है वो चलती रहे, ठीक है। तो हम बात करेंगे दोस्तों Economic stimulus जो है वो होता क्या है। अभी तो हमको वेट करना पड़ेगा, अभी गाइडलाइंस नहीं आई है। कल मोदी जी ने बोला कि जो निर्मला सीतारमण है, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है और मिनिस्ट्री जो है वो भी कुछ दिनों में गाइडलाइंस जारी करेगी, इसको कैसे यूज किया जाएगा, तब हम कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर तो लेके आएंगे ही। फिलहाल हम मोटे मोटे तौर पे देख लेते हैं कि 20 लाख करोड़ Economic stimulus ये हमारी इकोनॉमी के लिए कैसे हेल्प करेगा। साथ ही साथ दोस्तों Economic stimulus होता क्या है, इसको भी थोड़ा सा हम देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिटीजन्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। दोस्तों सबसे पहले तो आत्मनिर्भर भारत बोला, ठीक है, आत्मनिर्भर भारत मतलब हमको किसी के ऊपर निर्भर रहने की जरूरत नहीं है, ये मोदी जी ने बोला। और ये एक तरीके से सबसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस था, सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड था, आत्मनिर्भर भारत। हमको आत्मनिर्भर भारत बनाना है जो किसी के भी किसी के ऊपर डिपेंड ना रहे, ठीक है। Lockdown 4 भी होगा, आपको पता ही है, 17 मई के बाद से Lockdown 4 शुरू होगा, ये कल मोदी जी ने बोल दिया। मोदी ने बोला कि Lockdown 4 नए रंगों के साथ आएगा, पता नहीं कौन सा रंग होगा, लेकिन एक चीज तो आप मान के चलिए, लॉकडाउन 1 जो था वो आ, काफी सख्त था, लॉकडाउन 2 थोड़ा easy, lockdown 3 easy, lockdown 4 भी यहाँ पे जो Lockdown 4 होगा उसमें उन एरियाज जहाँ पे केसेस नहीं है उनको शायद खोल दिया जाए। हालाँकि अभी हमको वेट करना पड़ेगा, ठीक है, 17 मई के बाद क्या गाइडलाइंस आती है, बट हो सकता है उनको खोल दिया जाए, ठीक है। तो देखेंगे दोस्तों Lockdown 4 कैसा होगा, ये 17 मई के बाद इसका स्वरूप जो है वो पता चलेगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे 5 पिलर्स ऑफ इकोनॉमी बताए, ठीक है, 5 पिलर्स ऑफ आत्मनिर्भर भारत। भारत कैसे आत्मनिर्भर होगा? सबसे पहले तो इकोनॉमी नहीं, एक्चुअली मैंने 5 पिलर्स ऑफ इकोनॉमी बता दिया था, 5 पिलर्स ऑफ आत्मनिर्भर भारत। तो उसमें पहला तो था इकोनॉमी, ठीक है भैया, जब तक इकोनॉमी नहीं चलेगी तब तक कैसे हो सकता है, ठीक है। आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने हैं, आपको लोगों को रोजगार देना है, हमको एग्रीकल्चरल, हमको मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में आगे बढ़ना है, ठीक है। दूसरा हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। तीसरा हमारा सिस्टम, चौथा हमारा डेमोग्राफी और पांचवा हमारा डिमांड। तो ये 5 पिलर्स ऑफ आत्मनिर्भर भारत। तो अभी दोस्तों ये पाँचों के पाँचों डेमोग्राफी को अगर आप छोड़ दें, ये बाकी जो 4 इकोनॉमी, इंफ्रास्ट्रक्चर, डिमांड और सिस्टम, ये 4 जो है वो बंद पड़ गए हैं, क्योंकि इकोनॉमिक स्लो डाउन आ गया है दोस्तों। लगातार जो हमारी क्वार्टर वाइज क्वार्टर वाइज ग्रोथ है जो वो नेगेटिव में जा रही है, ठीक है ना। तो इकोनॉमिक स्लो डाउन वैसे ही रिसेशन नहीं आया है, लेकिन अभी covid 19 में तो रिसेशन आ गया है, बहुत सारे देशों में तो बहुत हालत खराब है। तो अमेरिका ने ऑलरेडी stimulus package अनाउंस कर दिया था, डोनाल्ड ट्रंप ने तुरंत इसमें, हालाँकि डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरीके से कोविड को मैनेज किया वो बहुत ही बेकार, लेकिन उन्होंने Economic stimulus तो अनाउंस कर दिया था। इधर यूरोपियन यूनियन भी तुरंत Economic stimulus लेके आ गई, साथ ही साथ इधर जी ट्वेंटी नेशंस, तो बहुत सारे सार्क नेशन, ये सब के सब पैसा फूंक रहे थे कि पैसा डालो इकोनॉमी में, इकोनॉमी को रुकने नहीं देना है, ठीक है। भारत भी 20 लाख करोड़ सबसे बड़ा है, ठीक है। अब यहाँ पे मोदी जी बोल रहे हैं कि 10% ऑफ द जीडीपी है, ठीक है। अगर 10%, अब कुछ इकोनॉमिस्ट बोल रहे हैं कि 10% नहीं, ये 4 या 5% है, ये शायद मिसकैलकुलेशन हुई है, बट जो भी है फिलहाल हम कल की स्पीच पे जाएँगे। तो यहाँ पे बताया है कि 10% ऑफ द जीडीपी है ये, ठीक है ना। अब वैसे भी हमको 10% ऑफ द जीडीपी का लॉस हो ही गया है। अगर हर दिन हमको लॉकडाउन की बात करें तो हर दिन हमको अगर पचास हजार करोड़ से लेकर 1 लाख करोड़ के बीच का लॉस हो रहा है, तो वैसे भी हमको 10% जीडीपी का तो लॉस हो ही गया है, समझ रहे हैं। तो इसके लिए आपको पैसा देने की जरूरत है, जब तक पैसा नहीं डालेंगे तब तक डिमांड सप्लाई नहीं बढ़ेगी, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट। अब दोस्तों इससे पहले क्या है, इससे पहले स्टिमुलस ऑलरेडी अनाउंस हुआ था, लेकिन वो छोटे-छोटे हिस्सों में आ रहा था। जैसे आरबीआई ने ऑलरेडी बोला था, आरबीआई ने अपना रेपो रेट कम किया, उसके बाद आरबीआई ने कुछ और यहाँ पे स्कीम्स लेके आए, ठीक है। तो 5.2 लाख करोड़ की रियायत ऑलरेडी दे दी थी आरबीआई ने, समझ रहे हैं? फिर उसके बाद निर्मला सीतारमण मार्च में ये गरीब कल्याण योजना लेके आई, ये एक लाख सत्तर हजार करोड़, ठीक है ना। फिर उसके बाद दोस्तों यहां पे 3.74 लाख करोड़ की और ज्यादा रियायत आरबीआई ने दी थी, ठीक है। तो एक तरीके से अगर इन टोटल करते हैं तो 7 लाख करोड़ के करीब बैठता है। और कल मोदी जी ने बोला ये टोटल है, मतलब इससे पहले जो स्टिमुलस आया है और अभी जो स्टिमुलस दिया है वो टोटल है। तो यानी कि कल से अगर बात करें तो ये 7 लाख करोड़ को आप हटा दीजिए, 13 लाख करोड़ का stimulus package है, ठीक है। 13 लाख करोड़ अभी और सरकार जो है वो डालेगी मार्केट में, समझ रहे हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं ये Economic स्टिमुलस की, देखिए आपको बता दूं ये बेसिकली एक कंजर्वेटिव अप्रोच है, एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी है, लेकिन है ये कंजर्वेटिव अप्रोच, ठीक है ना। इसको बहुत ब्रॉड नहीं माना जाता है, लेकिन फिर भी जब आपके पास कोई चारा नहीं हो, जब अनएम्प्लॉयमेंट हो, जब इकोनॉमी चल नहीं रही हो, जब रिसेशन आया हो या इकोनॉमिक स्लो डाउन हो, तब हम इस तरीके के स्टिमुलस जो है वो लेके आते हैं, ठीक है। जब 2008 का हाउसिंग रिसेशन आया था दोस्तों, सब प्राइम क्राइसिस आई थी, तब आपको पता है क्वांटिटेटिव ईजिंग हुई थी, ठीक है, पैसा डालो जितना हो सके। अब इसके शॉर्टफॉल ये है दोस्तों, इसका ड्रॉबैक्स ये हैं कि यहाँ पे रेटिंग्स एजेंसी जो है वो आपको कम रेट करेंगी। फिर भारत में तो और ज्यादा दिक्कत है, एफआरबीएम एक्ट है, लेकिन अभी हम इन सारी चीजों को हमको किनारे रख देना चाहिए, ठीक है ना। अभी हमको कुछ भी नहीं ये सब सोचना चाहिए। देखिए दोस्तों, जब हम पैसा डालेंगे, जब हम यहाँ पे इंडस्ट्रीज को पैसा देंगे, लोगों को पैसा देंगे, तभी तो वो लोग खर्च करेंगे, वहीं से तो इकोनॉमी चलेगी ना। अगर आप बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे समझे इसको, लोगों के पास जब पैसा नहीं होगा, जब लोगों के पास रोजगार नहीं होगा, देखिए कंपनीज प्रॉफिट पे चलती हैं, ठीक है। अब covid 19 में इकोनॉमी पड़ गई है, कंपनी जो है वो इस समय अभी उनका ज्यादा प्रोडक्शन हो नहीं रहा है, ठीक है, और जो लेबर्स है वो चले गए वापस। अब लेबर लॉस को भी सस्पेंड कर दिया गया दोस्तों, और वो तो बड़ा भयानक है। अभी उस पर भी मैं लेक्चर ले आऊंगा दोस्तों, लेबर लॉस पे, वो तो बहुत ही ज्यादा भयानक है। उसको तो अगर अब उसमें तो ये है बाकायदा कि अगर लेबर वापस नहीं आए तो उनके ऊपर सजा होगी, ठीक है। आठ घंटे से आठ घंटे से बढ़ा के बारह घंटे कर दिया है ना, जो ब्रिटिश टाइम में होता था। खैर वो तो एक अलग ही टॉपिक है, अभी हम उस पर बात करेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कंपनी को प्रॉफिट नहीं होगा तो कंपनी क्या करेगी, अपने एम्प्लॉयज को निकालेगी, और एम्प्लॉयज को निकालेगी तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ऊपर से हमारा इनफॉर्मल इनफॉर्मल सेक्टर जो है वो तो कोलैप्स कर ही गया है। तो प्रॉब्लम बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। इसके लिए आपको पैसा देना पड़ेगा। अब ये जो पैसा है, ये जो Economic स्टिमुलस है दोस्तों, इसको बैंकों के द्वारा भी, बैंक के द्वारा भी रेगुलेट किया जा सकता है या सरकार डायरेक्टली भी रेगुलेट कर सकती है। डायरेक्टली कैसे? सरकार डायरेक्टली इंडस्ट्री को पैसा दे, डायरेक्टली लोगों को पैसा दे जिनके जनधन अकाउंट्स है, 500, 1000, 6000, हालांकि 500 हजार से कुछ नहीं होगा, कम से कम 6-7 हजार तो रुपए डाले ताकि वो लोगों के पास पैसा है वो लोग खर्च कर सके, ठीक है ना। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, तो ये सारी चीजें। और इधर कल मोदी जी ने बोला भी कि एमएसएमई सेक्टर पे हमारा ज्यादा ध्यान रहेगा, ठीक है ना, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर से बहुत ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है, ठीक है ना। तो यहां पे पैसा जो है Economic स्टिमुलस आरबीआई के द्वारा, जैसा अभी मैंने आपको बताया कि आरबीआई ने ऑलरेडी यहाँ पे जो पहला राउंड था आरबीआई का, उसमें उसने 5 लाख रुपए डाले थे, 5 लाख करोड़ रुपए, ठीक है ना। तो आरबीआई के थ्रू पैसा डाला जा सकता है, फिर सरकार तो डाल ही रही है, इंडस्ट्रीज को दिया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे जो एक्ट्स हैं, जो लीगल हर्डल्स हैं, उनको चेंज करके पैसा डाला जा सकता है, ठीक है। बैंकिंग नॉर्म्स को रिलैक्स की जा सकती है, ठीक है। डायरेक्ट फाइनेंशियल हेल्प, टैक्स को कम किया जा सकता है, ठीक है। लोअरिंग, ये Economic stimulus का मतलब ही ये होता है कि जो, जो रेट्स हैं, जो टैक्स है, उनमें कट्स दो, उनको लोअर करो, ताकि इकोनॉमी जो है वो चलती रहे। पैसा डालेंगे तभी पहिया जो है वो इकोनॉमी का घूमने लगेगा दोबारा। अब जब फाइनेंस मिनिस्ट्री की गाइडलाइंस आएंगी तब हम देखेंगे कि कैसे होता है ये और कहां कहां कितना पैसा एलोकेट किया जाता है, क्या उनके प्लान है, क्या उनकी स्ट्रेटेजी है, तब कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर लेके आएंगे। फिलहाल इस तरीके से पैसे को यूज किया जाता है और ऐसे पैसा डाला जाता है, समझ गए। तो ये अच्छी बात है कि 20 लाख करोड़ का Economic package आया है, इसकी बहुत ज्यादा जरूरत थी। जब हम पैसा डालेंगे, लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों के पास पैसा आएगा, इंडस्ट्रीज के पास पैसा होगा, तब हमारी इकोनॉमी ट्रैक पे आएगी। क्योंकि याद रखिए कि हमारी इकोनॉमी के तीन पिलर्स हैं एक तरीके से, एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग या इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विस, ठीक है ना। तो अब ये तो पूरा ठप्प पड़ा है और एग्रीकल्चर में तो काफी रियायत दी गई है, लेकिन उससे ज्यादा आउटपुट जनरेट नहीं होता है, ठीक है। सर्विसेज से जनरेट होता है, सर्विसेज जो है हमारी इकोनॉमी को उठाए हुए है। तो देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है, देखेंगे हम। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.